So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 15 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में इकबाल मसीह पुरस्कार 2023 किसने जीता है? तो आंसर होगा ललिता नटराजन ने। तो चेन्नई स्थित वकील और कार्यकर्ता है ललिता नटराजन, जिन्होंने बाल श्रम उन्मूलन के लिए अमेरिकी श्रम विभाग का इकबाल मसीह पुरस्कार 2023 जीता है। यह पुरस्कार बाल श्रम से निपटने में असाधारण योगदान का सम्मान करने के लिए 2008 में अमेरिकी कांग्रेस के द्वारा स्थापित किया गया था। और इस पुरस्कार का नाम एक पाकिस्तानी बच्चे इकबाल मसीह के नाम पर रखा गया था, जिसे 4 साल की उम्र में गुलामी में बेच दिया गया था। फिर वो जब वो 10 साल का हुआ तो 10 साल की उम्र में वो वहां से भाग आया और बाल मजदूरों के अधिकारों के लिए एक मुखर वकील बना। पर 1995 में 12 साल की उम्र में उसकी हत्या कर दी गई। तो आपको सिंपल सा याद रखना है, इकबाल मसीह पुरस्कार 2023 किसने जीता? ललिता नटराजन ने। और बाकन जगदीश सुधाकर का नाम याद है? यूनेस्को का मिशेल बैतिस अवार्ड इन्होंने जीता था। उन्हें यह पुरस्कार मन्नार राष्ट्रीय उद्यान के संरक्षण के लिए दिया गया। हरि बालकृष्णन 2023 का मार्कोनी पुरस्कार जीता। और पूर्णिमा देवी बर्मन, ये इंपॉर्टेंट नाम रहेगा, 2022 के लिए यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का चैंपियंस ऑफ the earth पुरस्कार इन्हें मिला था। तो ध्यान रखना ये। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए हाल ही में विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 14 जून को। तो पूरे विश्व में रक्तदान की आवश्यकता के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 14 जून को वर्ल्ड ब्लड डोनर डे के रूप में मनाया जाता है। पहली बार इस दिन को 2004 में मनाया गया था। बात करें इस बार की थीम क्या है? खून दो, प्लाज्मा दो, जीवन साझा करो, अक्सर साझा करो, यानी कि give blood, give plasma, share life, share often. और इस बार इसका होस्ट कंट्री है अल्जीरिया, ये भी ध्यान रखना। और ब्लड से याद आएगा, ब्लड का पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है। और जो ब्लड सेल्स होते हैं वो कहाँ बनते हैं? अस्थि मज्जा, बोन मेरो में। अच्छा, एक और दिन है विश्व उच्च रक्तचाप दिवस, वो 17 मई को मनाते हैं। वैसे आप जानते हो ब्लड ग्रुप के खोजकर्ता कौन थे? कार्ल लैंडस्टीनर। अब आप पूछोगे कि जून में अभी तक कौन-कौन से डे मनाए हमने, तो 1 जून को वर्ल्ड मिल्क डे, 3 जून को वर्ल्ड बाइसिकल डे, 5 जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, 7 जून को वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे यानी कि विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, 8 जून को विश्व महासागर दिवस, 8 जून को ही वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे और 12 जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस। तो जून के ये इंपॉर्टेंट डेज हैं अभी तक के, ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए, अभी हाल ही में किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश ने कानूनी सहायता प्रदान करने के लिए इंडिया लीगल Application को लॉन्च किया? तो आंसर होगा एम एन वेंकट चलैया को। तो भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश एम एन वेंकट चलैया ने इंडिया लीगल नाम से एक Application लॉन्च किया, जो नागरिकों को उनके घरों से कानूनी सहायता प्राप्त करने के लिए एक सुलभ कानूनी हेल्पलाइन है। तो इस Application का उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि संसाधनों की कमी या अन्य कारणों से न्याय पाने में कोई भी पीछे न रहे। तो इस Application को छह भाषाओं में इस्तेमाल किया जा सकता है। कौन-कौन सी है वो छह भाषाएं? अंग्रेजी, hindi, गुजराती, मराठी, बंगाली और पंजाबी। और धीरे-धीरे ये सुविधा उन लोगों तक भी पहुंच जाएगी जिनके पास मोबाइल फोन नहीं है। वे इस सुविधा का लाभ अपने निकटतम सामान्य सेवा केंद्र या जन सुविधा केंद्र के माध्यम से उठा पाएंगे। अच्छा, वर्तमान में हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है? डी वाई चंद्रचूड़ हैं, पचासवें नंबर के। और इनके जो पिताजी थे वो भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रह चुके हैं। और उनकी खास बात क्या है, पहले तो उनका नाम बताओ। Why we Chandrachud उनका नाम था, वो सोलहवें नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे। उनकी खास बात क्या है, वे सबसे लंबे समय तक हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे, सात साल चार महीने और बीस दिनों तक। और अगर इसका उल्टा मैं बात करूंगा, सबसे कम समय तक के लिए हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अभी तक कौन थे, तो आंसर होगा कमल नारायण सिंह। और इनका नाम तो अभी न्यूज में भी था, अभी इनका निधन हो गया। ये हमारे बाईसवें नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे। कितने दिनों के लिए ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे थे? मात्र अट्ठारह दिनों के लिए। और ये जो सुंदरेश मेनन है ना, ये भी नाम आपने न्यूज में पढ़ा था। अभी हमारे सुप्रीम कोर्ट की तिहत्तरवीं वर्षगांठ पर इनको आमंत्रित किया गया था। ये सिंगापुर के चीफ जस्टिस है। और सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो इसके बारे में हमारे संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौबीस से एक सौ सैंतालीस तक बताया गया है भाग पांच में। चलो यूं बताओ, अ, हाईकोर्ट की पहली महिला जज कौन रही? तो आंसर होगा अन्ना चांडी, केरल हाईकोर्ट से। और हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस रही है लीला सेठ, हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट से। वहीं सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन रही? फातिमा बीवी। और सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस तो अभी तक तो कोई नहीं है, लेकिन भविष्य में बन सकती है कौन? बीवी नागरत्न। वैसे हमारे पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन थे? हीरालाल जे कानिया थे। और अगर मैं आपसे पूछूं कि सुप्रीम कोर्ट किस आर्टिकल के तहत रिट जारी करता है? आर्टिकल बत्तीस। और हाईकोर्ट किस आर्टिकल के तहत रिट जारी करता है? आर्टिकल दो सौ छब्बीस। चलो यूं बताओ, क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला पहला हाईकोर्ट कौन सा बना? केरल हाईकोर्ट, मलयालम भाषा में। और देश की पहली डिजिटल जस्टिस क्लॉक कहां पे स्थापित की गई? गुजरात हाईकोर्ट में। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको रिवाइज कराए, एक बार फिर से ध्यान रखना इनको। हम बढ़ते हैं आगे।
हाल ही में किस आईआईटी ने भारत का पहला डाईमिथाइल ईथर ईंधन चालित ट्रैक्टर इंजन का निर्माण किया है? तो आंसर होगा आईआईटी कानपुर ने। आपको याद है ट्रैक्टर की एक कंपनी है टेफे, जिसके कुछ समय पहले या कुछ सालों पहले हमने पढ़ा भी था, अक्षय कुमार इसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे। तो टेफे ट्रैक्टर की एक कंपनी है और अभी इसी के साथ आईआईटी कानपुर ने भारत का पहला डाईमिथाइल ईथर ईंधन संचालित ट्रैक्टर इंजन का निर्माण किया है। एक्चुअली में ये जो ईंधन है, ये जो फ्यूल है, इसका सीटेन नंबर ज्यादा है, तो ये अंडर कंप्रेशन आराम से इग्नाइट हो जाएगा, मतलब इसकी क्वालिटी अच्छी है तो ये वायु प्रदूषण कम करेगा। अच्छा, एक होता है ऑक्टेन नंबर, एक है ये सीटेन नंबर। तो पेट्रोल की क्वालिटी को चेक करने के लिए होता है ऑक्टेन नंबर, जबकि डीजल की क्वालिटी को चेक करने के लिए होता है सीटेन नंबर। ये थोड़ा सा ध्यान रख लेना। बाकी देखो, अभी आपको याद है आईआईटी कानपुर ने साइबर सुरक्षा कौशल कार्यक्रम भी शुरू किया था, शुरू किया था। और अभी आईआईटी बॉम्बे ने अमेरिका की सोलर डेकाथलॉन प्रतियोगिता में दूसरा पुरस्कार जीता था। बाकी आईआईटी मद्रास, अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए एग्जाम में कि बताओ कौन सा आईआईटी तंजानिया, जो कि एक अफ्रीकी देश है, वहां पे अपना पहला अंतरराष्ट्रीय परिसर स्थापित करेगा, तो आंसर होगा आईआईटी मद्रास। और अभी आईआईटी मद्रास इसने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए पॉकेट फ्रेंडली डिवाइस डेवलप किया था। और आईआईटी मद्रास ने एक स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम जिसका नाम है भार ओएस, इसको डेवलप किया। और भारत का सबसे बड़ा छात्र संचालित महोत्सव सारंग 2023 ये मनाया गया आईआईटी मद्रास में। और आईआईटी मद्रास ने ही Wharton QS reimagine education award भी जीता था। इसे शिक्षा का ऑस्कर कहा जाता है। बाकी आईआईटी हैदराबाद की बात करोगे तो इसने विकलांग व्यक्तियों के लिए भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित जॉब पोर्टल लॉन्च किया था, जिसका नाम रखा था स्वराजबिलिटी। और आईआईटी आपको याद है ना, भारत के बाहर अपना पहला आईआईटी ये बनेगा कहाँ पे, यूनाइटेड अरब अमीरात में। तो ध्यान रखना, ये पॉइंट्स बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में जारी सिप्री की ईयर बुक 2023 के अनुसार सर्वाधिक परमाणु शस्त्र किस देश के पास हैं? तो आंसर होगा रशिया। सिप्री मतलब Stockholm International Peace Research Institute, जिसका हेडक्वार्टर है स्टॉकहोम स्वीडन में। स्थापना होती है 1966 में। तो अभी इसने ईयर बुक 2023 नाम से एक रिपोर्ट को जारी किया, जो परमाणु शस्त्रों के बारे में बताती है कि किस देश के पास सबसे ज्यादा न्यूक्लियर वेपन्स हैं। तो नौ ऐसे देश हैं जिनके पास परमाणु हथियार हैं। तो सबसे ज्यादा किसके पास है? सबसे ज्यादा रशिया के पास है। आपको लग रहा होगा अमेरिका के पास होंगे, अमेरिका नहीं, रशिया के पास है। फिर आता है अमेरिका की बारी, फिर यूके, फिर China, France, Pakistan, Bharat, Israel और नॉर्थ कोरिया। मतलब बाकी के तो ऐसे ही हैं, जो अमेरिका और जो रशिया है इन्हीं के पास सबसे ज्यादा पूरी दुनिया में जितने हैं ना, वो 90% इन दोनों के पास ही है। मतलब पूरे विश्व में कितने हैं? 12,512 परमाणु हथियार बताए गए हैं। ये मैं नहीं बता रहा हूं, ये इस रिपोर्ट में बताया गया। आप लिस्ट देख सकते हो और पाकिस्तान के बाद भारत से ज़्यादा है। अब यहाँ पे आपको देख के लग रहा होगा कि यार पाकिस्तान के पास हमारे से ज़्यादा परमाणु हथियार है। अरे होंगे होंगे तो हमारा तो एक एक योद्धा जो सरहद पे खड़ा हुआ है वो खुद परमाणु हथियार है। तो अब आप देख लो हमारे पास कितने परमाणु हथियार हैं। अच्छा, आपको याद होगा, इसी साल की बात कर रहा हूं, अब सिप्री की रिपोर्ट आई थी, उसमें बताया था कि 2022 में सबसे ज्यादा सैन्य खर्च ये किस देश ने किया? ये अमेरिका ने, फिर चाइना, फिर रशिया और उसके बाद भारत की बारी है। और रिपोर्ट्स की बात है तो याद आएगा आपको वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट आई थी अभी, उसमें भारत 126 नंबर पर है, टॉप पे फिनलैंड है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में टॉप पर तो अफगानिस्तान है और भारत तेरहवां सबसे प्रभावित देश रहा। अभी हमने पढ़ा था मूल पशुपालन सांख्यिकी 2022 रिपोर्ट आई थी, जिसमें दूध उत्पादन में टॉप पर राजस्थान है, ऊन उत्पादन में भी टॉप पर राजस्थान रहा, अंडे उत्पादन में आंध्र प्रदेश टॉप पर है तो मांस उत्पादन में महाराष्ट्र। उसके अलावा इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 आई, उसमें कर्नाटक टॉप पर रहा। और दुनिया का सबसे धनी शहरों की सूची आई थी, उसमें टॉप पर रहा न्यूयॉर्क। जल शक्ति मंत्रालय ने जल निकायों यानी कि वाटर बॉडीज की पहली गणना की। तो बताओ किस राज्य में सबसे ज़्यादा वाटर बॉडीज हैं? तो पश्चिम बंगाल में है, सबसे कम है सिक्किम में। और हुरुन ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 में भारत तीसरे स्थान पे है, पहले अमेरिका, फिर चाइना, फिर भारत। और देश में डिजिटल तरीके से लेन देन करने वाले शहरों की सूची में बंगलुरु टॉप पर रहा। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत 131 नंबर पर है तो टॉप पे है सिंगापुर। अभी वर्ल्ड बैंक ने रसद प्रदर्शन सूचकांक 2023 लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 जारी किया, उसमें भारत 38 नंबर पे था। अभी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 आया, उसमें भारत 161 नंबर पर है तो टॉप पे है नॉर्वे। इस इंडेक्स को जारी किसने किया? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर ने। और अभी मर्सर के कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स 2023 में रहने के लिए सबसे महंगा शहर किसे बताया? भारत में तो मुंबई है और पूरे विश्व में हांगकांग है। किसके अनुसार बात कर रहा हूं मैं? मर्सर के अनुसार। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंडेक्सेस हैं, इनको ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए 2023 में स्क्वैश विश्व कप कहां पे आयोजित किया गया? तो आंसर होगा चेन्नई में। तो बात कर रहे हैं यहाँ पे स्क्वैश वर्ल्ड कप 2023 की, जो कि चेन्नई में हुआ 13 से लेके 17 जून तक, जो कि इस बार इसका चौथा संस्करण था। आपको बता दूं कि 12 साल बाद चेन्नई में स्क्वैश विश्व कप का आयोजन किया गया। अच्छा, एक स्क्वैश प्लेयर का नाम काफी न्यूज में रहता है, अनाहत सिंह। कभी एग्जाम में आ जाए ना तो ध्यान रखना, प्रश्न आ सकता है कि अनाहत सिंह का संबंध किस खेल से है, स्क्वैश प्लेयर हैं ये। और चेन्नई से आपको जरूर याद आएगा, 2022 में हमने पढ़ा था कि चौवालीसवां फिडे शतरंज ओलंपियाड हुआ था 2022 में, पहली बार भारत में हुआ था। और चेन्नई में आपको चमड़ा अनुसंधान केंद्र मिल जाएगा। भारत का पहला निजी रॉकेट इंजन कारखाना कहाँ पे खुला? चेन्नई में। भारत के पहले ड्रोन कौशल प्रशिक्षण सम्मेलन का आयोजन किया गया था 2022 में चेन्नई में ही। और अभी तारकश मिलिट्री एक्सरसाइज का आयोजन चेन्नई में हुआ था। अच्छा, आपको याद है अभी 2023 एशियन अंडर 20 एथलेटिक्स चैंपियनशिप ये साउथ कोरिया में हुई थी, जिसमें टॉप पे जापान था, दूसरे पे चाइना था, तीसरे पे भारत था। भारत ने टोटल 19 मेडल जीते थे, उसमें से 6 गोल्ड थे। और 2023 में इंटर कॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप ये भुवनेश्वर में होगा। और 2023 में वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप ये बुडापेस्ट हंगरी में होगा। और 2022 में जो 36वें नेशनल गेम्स राष्ट्र खेल हुए थे वो गुजरात में हुए थे। और इस साल 2023 में 37 नंबर नेशनल गेम्स ये होंगे गोवा में। तो ध्यान रखना, ये पॉइंट्स बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में UEFA चैंपियंस लीग का खिताब किसने जीता? मैनचेस्टर सिटी ने। तो अभी मैनचेस्टर सिटी ने इंटर मिलान को हरा करके यूईएफए चैंपियंस लीग का खिताब जीत लिया। मैनचेस्टर सिटी ये मैनचेस्टर में स्थित एक फुटबॉल क्लब है और इंटर मिलान ये इटली का एक फुटबॉल क्लब है। अच्छा, यूईएफए मतलब क्या होता है? Union of European football association, यानी कि यूरोपीय फुटबॉल संघ। आपको याद है अभी इसके अध्यक्ष कौन बने थे? अलेक्जेंडर सेफरीन। और बताओ अभी किस फुटबॉल क्लब ने लगातार तीसरी बार प्रीमियर लीग का खिताब जीता? तो भी आंसर होगा मैनचेस्टर सिटी। अभी ला लीगा खिताब जीता बार्सिलोना ने। Laureus sportsman of the year का अवार्ड मिला लियोनल मेसी को, जबकि world team of the year का अवार्ड मिला अर्जेंटीना के पुरुष फुटबॉल टीम को। क्यों? क्योंकि अभी जो फीफा मेंस वर्ल्ड कप हुए थे 2022 में, जो कि इसका 22वां संस्करण था, जो कतर में हुआ था, जिसका शुभंकर यानी कि मैस्कॉट था लाइब, उसको अर्जेंटीना ने जीता था फ्रांस को हरा के, याद होगा आपको। अच्छा, एक प्रश्न मेरा रहेगा, अभी 2023 में जो फीफा अंडर 20 वर्ल्ड कप हुआ ना अर्जेंटीना में, उसको बताओ किसने जीता, किसको हरा करके। बाकी 2023 में फीफा महिला विश्व कप ये दो देशों में होने हैं, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, जिसका शुभंकर है तजुनी, जो कि एक पेंगुइन है। बाकी 2023 में ही FIFA under 17 men's world cup होंगे। कहाँ पे होंगे अभी ये तय नहीं हुआ। पहले तो ये पेरू में होने वाले थे, लेकिन उससे मेजबानी छीन ली। बाकी अभी 76 नंबर की संतोष ट्रॉफी हुई, उसको जीता कर्नाटक ने मेघालय को हरा के। तो एक और प्रश्न बन गया, संतोष ट्रॉफी का संबंध किससे है? फुटबॉल से है। देखो इसी तरह से कुछ कप एंड ट्रॉफीज आपको रिवाइज कराऊं तो Rovers cup, Santosh trophy, Subroto cup, Durand cup, Ashutosh cup और मर्डेका कप, इन सब का संबंध फुटबॉल से है। और फुटबॉल टीम में कितने प्लेयर होते हैं? ग्यारह होते हैं। देखो फुटबॉल की बात है तो फीफा भी नाम आएगा। फीफा की स्थापना होती है 1904 में, हेडक्वार्टर है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में और प्रेसिडेंट हैं ज्ञानी इन्फेंटिनो। तो इस प्रश्न में सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो भी आपके बनते हैं फुटबॉल से मैंने आपको रिवाइज करा दिए। और गाइज प्लीज़ अगर मेहनत अच्छी लगती है, अगर वाकई आपको मेहनत दिखती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें आप सभी। और हमारे वीडियोस पे व्यूज़ नहीं आ पाते हैं क्योंकि ना हमारे वीडियोस को इतने लाइक्स मिल पाते हैं, ना स्टूडेंट्स हमारे वीडियो को शेयर करते हैं। तो इसीलिए यूट्यूब भी हमारे चैनल को या हमारे वीडियोस को सपोर्ट नहीं करता, वो भी दूसरों के वीडियोस में सजेशन में हमारे वीडियोस को नहीं लाता, तो व्यूज़ हमारे बढ़ते नहीं है। जब तक स्टूडेंट तक रीच नहीं पहुंचेगी तो व्यूज़ नहीं आते हैं। तो जब तक यूट्यूब हमारे वीडियोस को रैंक नहीं करेगा हम कुछ नहीं कर सकते, और उसका एक ही फंडा है, उसकी एल्गोरिदम ऐसे ही काम करती है। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आप वीडियो को लाइक किया कीजिए और कम से कम अपने दोस्तों तक, अपने स्टडी ग्रुप्स में, वहाँ तो आप इसे शेयर कर ही सकते हैं। केवल मोबाइल के एक दो बटन दबाने से अगर वीडियो शेयर हो जाता है, मदद हो जाती है तो ज़रूर करें। बाकी मैं फोर्स नहीं करूँगा, लेकिन आपकी प्रैक्टिस हो जाए अच्छे से, आपकी अच्छे से तैयारी हो जाए, उसके लिए मैं क्विज बना करके अपलोड ज़रूर करूँगा आपकी crack exam Application पे, और PDF भी आपको मिल जाएगी crack exam Application में, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अभी हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में जारी फोर्ब्स की वैश्विक सूची ग्लोबल 2000 में रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने कौन सा स्थान प्राप्त किया? तो आंसर होगा पैंतालीसवां। तो अभी फोर्ब्स ने 2023 के लिए विश्व की टॉप 2000 कंपनियों की लिस्ट जारी की है, जिसमें रिलायंस ये 45 नंबर पर है पूरे विश्व में। तो फिर टॉप पे कौन है? अमेरिका का जो सबसे बड़ा बैंक है जेपी मॉर्गन, वो टॉप पे है। इसके बाद सऊदी अरब की तेल कंपनी है अरामको, ये दूसरे स्थान पर है। वैसे इस लिस्ट में भारत की 55 कंपनियां शामिल है, इसमें से रिलायंस टॉप पर है और कितने नंबर पर है? 45 नंबर पर है। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में ग्रीन पीस इंडिया के स्पेयर द एयर नाम से एक रिपोर्ट आई है, उसमें भारत का कौन सा शहर सबसे प्रदूषित बताया गया? तो आंसर होगा बंगलुरु। तो ग्रीन पीस, देखो एक ग्रीन पीस जिसका हेडक्वार्टर एम्स्टर्डम नीदरलैंड में है, उसी की इंडिया में यूनिट है ग्रीन पीस इंडिया उसको बोलते हैं, जिसका यहाँ पे मुख्यालय बंगलुरु में है। तो इसी ने अभी एक रिपोर्ट जारी की है जिसका नाम है, रिपोर्ट का नाम है स्पेयर द एयर. इसमें कौन सा भारतीय शहर कितना प्रदूषित है ये बताया गया। तो सबसे प्रदूषित भारतीय शहर बताया गया है बंगलुरु को। तो ये आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में भारत में एक लाख रुपए प्रति शेयर मार्क को छूने वाला पहला स्टॉक कौन सा बन गया? तो आंसर होगा एमआरएफ का। तो भारतीय शेयर बाजार के प्रमुख शेयरों में से एक एमआरएफ एक लाख रुपए के मील के पत्थर को पार करने के बाद छह अंकों वाला पहला स्टॉक बनकर इसने इतिहास रच दिया है। एमआरएफ एमआरएफ आप सबने सुना होगा, टायर डलाने जाते हो गाड़ी का, कार का, तो कहते हो एमआरएफ का टायर डलाएंगे, एमआरएफ का टायर डलाएंगे। या साइकिल में डलाया होगा, साइकिल का आता है क्या एमआरएफ का टायर? पता नहीं। अच्छा, एमआरएफ की फुल फॉर्म क्या होती है ये पता है आपको? मद्रास रबर फैक्ट्री। इसकी स्थापना होती है 1946 में और इसका हेडक्वार्टर है चेन्नई में। अब हम कल के Current Affairs को क्विक रिवाइज कर लेते हैं। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा कि अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस कब मनाया? 13 जून को। फिर पूछा भारत और किस देश के बीच एक्वेरियन एक्सरसाइज हुई? मालदीव। कहां पे हुई? उत्तराखंड के चौबटिया में। फिर पूछा अभी मई महीने का ICC men's player of the month किसे चुना गया? हैरी टेक्टर को, ये आयरलैंड के प्लेयर हैं।
फिर आपसे पूछा अभी पहली बार अंडर ट्वेंटी विश्व कप फुटबॉल खिताब किसने जीता? उरुग्वे ने। फिर पूछा अभी किस भारतीय फिल्म ने डब्ल्यू एच ओ पुरस्कार जीता? When climate change turns violent. फिर पूछा इवॉल्व मिशन किसने शुरू किया? सिडबी ने, नीति आयोग और वर्ल्ड बैंक के साथ मिलकर। फिर पूछा भारत सरकार ने किसकी अध्यक्षता में मणिपुर में शांति समिति का गठन किया? अनुसुईया उइके, वहां की जो गवर्नर हैं। फिर पूछा भी किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री सिल्वियो बर्लुस्कोनी का निधन हो गया? इटली। फिर पूछा भी भारतीय नौसेना ने बताओ कहां पे ऑपरेशन शक्ति और सुरक्षा का आयोजन किया? अरब सागर में। और आखिरी प्रश्न पूछा कि हमारे जो केंद्रीय मंत्री हैं सर्बानंदा सोनोवाल, उनके द्वारा शुरू किया गया ऑनलाइन ट्रेजिंग मॉनिटरिंग सिस्टम कौन सा है? सागर समृद्धि। और जाते जाते एक बार फिर से याद दिला रहा हूँ, वीडियो को लाइक कर देना प्लीज और शेयर जरूर कर देना। बाकी क्विज वगैरह सब मिल जाएगी, PDF भी मिल जाएगी crack exam application में, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं।
तो कल की वीडियो में आपसे पूछा था कि कोल इंडिया के नए चीफ कौन बन गए, तो आंसर होगा पोलावरापू प्रसाद। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।